इंटरव्यू में they can ask what is constructor overloading, या फिर can we have more than one constructor in a class, हम एक क्लास में एक से ज़्यादा constructor रख सकते हैं नहीं रख सकते। Can we apply overloading in constructors also, जैसे कि हमने Method overloading सुना हुआ है तो they can ask कि क्या कंस्ट्रक्टर्स में overloading का कॉन्सेप्ट अप्लाई हो सकता है नहीं हो सकता। They can ask why we need constructor overloading, हमें constructor overloading की ज़रूरत क्यों पड़ती है। और can we have zero parameter and parameterise constructor both in a same class, हम एक ही क्लास में ज़ीरो पैरामीटर या डिफ़ॉल्ट constructor या फिर पैरामीटराइज constructor दोनों ही दोनों ही टाइप्स के जो कंस्ट्रक्टर्स होते हैं एक क्लास में रख सकते हैं नहीं रख सकते। तो डिफरेंट तरीके से आपसे क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। तो इस वीडियो को देखने के बाद ये सारे कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो जाएंगे, constructor overloading का कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो जाएगा। तो let's start this video. Welcome in gagmansa tutorials. आज की वीडियो में हम constructor सीरीज का थर्ड पार्ट डिस्कस करने जा रहे हैं, that is constructor overloading. तो overloading जो है वो आपने Method overloading सुना होगा, उसकी वीडियो ऑलरेडी पोस्टेड है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक भी मिल जाएगा if you want to see. But आज हम जो overloading का कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्ट है वो constructor के बारे में डिस्कस करेंगे। तो देखिए जो overloading है वो क्या होती है, टू और मोर मेथड्स या फिर कंस्ट्रक्टर्स अगर हम सेम क्लास में बनाते हैं within the same class that share the same name with different parameters. आपको दो चीजों का ध्यान रखना है, सेम नेम, उनका नाम सेम होगा चाहे वो मेथड्स हैं चाहे वो कंस्ट्रक्टर्स हैं, और सेम नेम होगा और पैरामीटर की जो लिस्ट है वो डिफरेंट होगी। अगर ये दोनों चीजें उसके ऊपर अप्लाई हो रही हैं तो it means overloading. यानी कि अगर आपकी क्लास में एक से ज्यादा दो, दो या दो से ज्यादा तीन चार जितने भी आप बनाना चाहें मेथड्स हैं या कंस्ट्रक्टर्स हैं। अभी हम मेथड्स को इग्नोर कर देते हैं क्योंकि इस वीडियो में हम constructor की बात कर रहे हैं तो बार बार हम मेथड्स का नाम नहीं लेंगे। तो दो या दो से ज्यादा constructor है सेम क्लास में, constructor है, बस आपको दो चीजों का ध्यान रखना है, नाम सेम होगा और पैरामीटर की लिस्ट डिफरेंट होगी। अब जो नाम तो सेम हो जाएगा लेकिन जो पैरामीटर की लिस्ट डिफरेंट है वो आप कैसे देखेंगे कि पैरामीटर्स डिफरेंट है या नहीं, उसका कॉन्सेप्ट आप देखिए यहाँ पर। ये देखिए डिफरेंट पैरामीटर लिस्ट के लिए आपको तीन मेन पॉइंट्स का ध्यान रखना है। Number one is number of parameters, यानी कि जो पैरामीटर्स है वो कितने हैं, दो तीन चार पांच, उनके उनका टोटल नंबर कितना है। Second is type of parameters, यानी कि जो हम उसका डेटा टाइप देते हैं, जैसे कि इंट रोल दे दिया, स्ट्रिंग दे दिया, कुछ भी टाइप्स हमने वहाँ पे मेंशन कर दिए, तो वो टाइप्स कौन कौन से हैं। Third is sequence of parameters, यानी कि अगर हमने तीन पैरामीटर सपोज दिए हैं तो फर्स्ट constructor में क्या सीक्वेंस है, पहले कौन सा आ रहा है फिर बाद में कौन सा आ रहा है, सेकंड constructor में क्या सीक्वेंस है उनका। तो ये तीन चीजें आपको ध्यान में रखनी है। अभी आपको थोड़ा समझ में नहीं आ रहा होगा, हम प्रैक्टिकली इसको देखते हैं। चलिए इस कॉन्सेप्ट को समझ लेते हैं हम यहाँ पे। और अब जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं इस चीज़ को बिल्कुल ध्यान से सुनिए, क्योंकि अगर ये कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो गया तो आप बिल्कुल भी गलती नहीं करेंगे कोड में। सपोज हमारे पास एक चाइल्ड क्लास है, मुझे यहाँ पे एंट्रीज करनी है, तो मैंने यहाँ पे कंस्ट्रक्टर्स बना दिए। अब होगा क्या, अगर हम मान लो ऑब्जेक्ट बना रहे हैं चाइल्ड क्लास का, तो हो सकता है मेरे पास सिर्फ डेट ऑफ बर्थ की इंफॉर्मेशन हो, या फिर हो सकता है डेट ऑफ बर्थ हो और नाम भी हो साथ में, या हो सकता है डेट ऑफ बर्थ हो, नाम हो और बर्थ प्लेस, तीन चीज़ें हो, या फिर हो सकता है कि डेट ऑफ बर्थ और सिर्फ बर्थ प्लेस हो, नाम नहीं हो। तो कुछ भी इंफॉर्मेशन आपके पास कम ज़्यादा हो सकती है। तो मैंने यहाँ पर अलग अलग तरीके के कंस्ट्रक्टर्स बना दिए। पहले मैंने constructor बनाया जो सिर्फ डेट ऑफ बर्थ ले रहा है और टाइप क्या है, डेट टाइप। फिर मैंने constructor बनाया जिसमें date of birth date type का और नाम स्ट्रिंग टाइप का, हो सकता है ये वैल्यूज हो, तो मैंने ये constructor बना दिया। चाइल्ड एक और constructor बनाया मैंने बर्थ प्लेस के लिए स्ट्रिंग टाइप और date of birth date type. और हो सकता है तीनों ही इंफॉर्मेशन मेरे पास हो, तो मैंने डेट टाइप का date of birth, string name और स्ट्रिंग बर्थ प्लेस, ये मैंने अलग अलग टाइप के कंस्ट्रक्टर्स बना दिए। जितनी इंफॉर्मेशन होगी उसके अकॉर्डिंग जो भी constructor होगा वो कॉल हो जाएगा। चलिए अब मुझे यहाँ पर चेक करना है कि यहाँ पे एक overloading हो रही है या नहीं हो रही। ध्यान से सुनिए, मैं यहाँ पर अभी डायरेक्टली नेटबीन्स ओपन करके नहीं करवा रही हूँ। अभी आप जस्ट यहाँ पे एम एस वर्ड पे कॉन्सेप्ट समझिए। क्यों? क्योंकि हो सकता है कि आप इंटरव्यू में बैठे हो, आपके पास उन्होंने आपको सिस्टम मशीन नहीं दिया, उन्होंने आपके पास एक कोड दे दिया पेपर पे और आपसे पूछा कि क्या इस पे constructor overloading एप्लीकेबल हो रही है नहीं हो रही, क्या एरर आएगी या नहीं आएगी। उन्होंने सिर्फ आपके पास पेपर पे के ऊपर कोड लिख के दे दिया, तब आपसे पूछा। आप उसको रन करके नहीं देख सकते, एग्जीक्यूट करके नहीं देख सकते, आपको कैसे पता चलेगा कि एरर आएगी या नहीं आएगी। तो इस चीज़ को देखिए, अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है तो आप बिल्कुल बता सकते हैं कि एरर आएगी या नहीं आएगी। तो वही चीज़ हम यहाँ पे आ, सीखने जा रहे हैं, कॉन्सेप्ट क्लियर करने जा रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर यहाँ पे देखिए हमने तीन चीजें लिखी हुई हैं, तीन रूल्स लिखे हुए हैं, number of parameters, types of parameters, sequence of parameters. अगर ये तीनों के तीनों सेम है, अगर ये तीनों के तीनों सेम है तो हंड्रेड परसेंट एरर आनी ही आनी है, हंड्रेड परसेंट overloading नहीं होगी अगर ये तीनों चीजें सेम हैं। अगर ये तीनों चीजें अलग हैं तो ही आप एरर से बच सकते हैं। तो आप कैसे चेक करेंगे? सबसे पहले आप चेक करेंगे नंबर ऑफ पैरामीटर्स। अगर नंबर ऑफ पैरामीटर्स ही, ही अलग हैं, नंबर ऑफ पैरामीटर्स ही डिफरेंट हैं, तो आपको कुछ भी चेक करने की जरूरत नहीं है, आप आंख बंद करके बता सकते हैं कि overloading हो रही है, एरर नहीं आएगी। लेकिन हो सकता है नंबर ऑफ पैरामीटर्स सेम हो। अगर नंबर ऑफ पैरामीटर्स सेम है तो आप सेकंड ऑप्शन पे जाएंगे, आप देखेंगे क्या टाइप्स ऑफ पैरामीटर्स तो सेम नहीं है। अगर टाइप्स ऑफ पैरामीटर्स अलग हैं, एरर नहीं आएगी, नो प्रॉब्लम। अगर टाइप्स ऑफ पैरामीटर्स भी सेम है, नंबर भी सेम है, टाइप्स भी सेम है, तो आप थर्ड ऑप्शन चेक करेंगे, सीक्वेंस। क्या सीक्वेंस सेम है कि नहीं सेम है? अगर सीक्वेंस भी सेम है, तीनों चीजें सेम हो गई, तो हंड्रेड परसेंट एरर आनी आनी है। अगर सीक्वेंस अलग है, नंबर सेम है, टाइप सेम है, लेकिन सीक्वेंस अलग है, तो आप बच गए एरर आने से, आपका कोड रन हो जाएगा, यानी कि overloading हो रही है। चेक करते हैं हमारे कोड में, बस आपको ये चीज ध्यान रखनी है, तीनों चीजें। चलिए इसमें देखते हैं। अ, अभी के लिए मैंने इसको हटा दिया। अब देखिए हमारा कोड, हमें यहाँ पर चेक करना है एरर आएगी या नहीं आएगी, overloading हो रही है नहीं हो रही। सबसे पहले नंबर ऑफ पैरामीटर्स, यहाँ पे एक, यहाँ पे दो, दो पैरामीटर्स हैं, यहाँ पे तीन पैरामीटर्स हैं, एक दो तीन। तो नंबर ऑफ पैरामीटर्स क्या है, एक दो तीन। नंबर ऑफ पैरामीटर्स अलग हैं तो कुछ चेक करने की जरूरत ही नहीं है, एरर नहीं आएगी क्योंकि overloading हो रही है। नंबर ऑफ पैरामीटर्स अलग हैं तो एरर नहीं आएगी। क्लियर? अब आगे देखते हैं, इसमें थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं। मैंने यहाँ पर थोड़ा सा चेंज कर दिया कोड में। ये जो constructor है इसमें डेट ऑफ बर्थ है और हाइट के लिए फ्लोट एक टाइप है। तो अब देखिए चार कंस्ट्रक्टर्स हैं। अब देखते हैं हम यहाँ पे number, first number, first point, number of parameters एक, दो, दो और तीन। नंबर ऑफ पैरामीटर्स यहाँ पे सेम हो गए, यहाँ पर भी दो है, यहाँ पर भी दो है, तो हो सकता है एरर आ जाए, हो सकता है overloading ना हो, लेकिन हम सेकंड जो हमारा पॉइंट था टाइप ऑफ पैरामीटर वो चेक कर लेते हैं। टाइप ऑफ पैरामीटर्स, एक डेट टाइप है, एक स्ट्रिंग टाइप है, एक डेट टाइप है, एक फ्लोट टाइप है। टाइप ऑफ पैरामीटर्स अलग है, टाइप ऑफ पैरामीटर्स अलग हो गए तो ठीक है, हम बच गए, overloading हो रही है, एरर नहीं आएगी। क्लियर हुआ यहाँ तक आपको? आगे देखिए, बट अगर टाइप ऑफ पैरामीटर्स भी सेम हो जाते तो हम third option sequence of parameter try करते, ठीक है। अब थोड़ा फिर से कोड में हम चेंज कर लेते हैं। मैंने यहाँ पर फिर से चेंज कर दिया स्ट्रिंग बर्थ प्लेस और डेट डीओबी लेके। अब देखिए नंबर ऑफ पैरामीटर्स एक, दो, दो, तीन, यहाँ पे नंबर ऑफ पैरामीटर्स सेम हो गए, एरर हो सकता है आ जाए। टाइप ऑफ पैरामीटर्स चेक करते हैं, एक डेट, एक स्ट्रिंग, एक स्ट्रिंग, एक डेट। टाइप ऑफ पैरामीटर्स भी सेम है, डेट भी एक एक है, स्ट्रिंग भी एक एक है, एरर आ सकती है। हम लास्ट ऑप्शन सीक्वेंस ट्राई करते हैं। सीक्वेंस देखिए, पहले डेट फिर स्ट्रिंग, पहले स्ट्रिंग फिर डेट, सीक्वेंस अलग है यहाँ पर, date string string date, sequence अलग है। हम एरर आने से बच गए हैं, हमारे constructor में overloading हो रही है, क्लियर यहाँ पे। लेकिन अगर ये कुछ ऐसे होता, सपोज ये बाद में होता, अगर ये इस तरीके से होता तो देखिए यहाँ पर टाइप एक डेट एक स्ट्रिंग, एक डेट एक स्ट्रिंग, सीक्वेंस पहले डेट फिर स्ट्रिंग, पहले डेट फिर स्ट्रिंग, सीक्वेंस भी सेम है, नंबर भी सेम है, टाइप भी सेम है, सीक्वेंस भी सेम है, तो हंड्रेड परसेंट एरर आनी ही आनी थी, overloading नहीं हो रही है, आपको कंपाइल टाइम पे एरर मिल जाएगी। I hope ये चीज़ आपको क्लियर हो रही है। तो ये यही कॉन्सेप्ट है, आपको बस इन चीज़ों का ध्यान रखना है कि अगर ये तीनों चीज़ें सेम है एरर आएगी, अगर पहली चीज़ ही अलग है आप आगे चेक मत करिए। अगर सपोज पहली चीज़ सेम है, नंबर सेम है, आप टाइप चेक कर लीजिए, टाइप अलग है तो ठीक है, कोई भी एक चीज़ अगर आपके पास अलग है तो प्रॉब्लम नहीं है, कोड जो एरर है वो नहीं आएगी। बस आपको ये ध्यान रखना है कि तीनों सेम नहीं होने चाहिए, तीनों सेम है तो overloading नहीं हो सकती है। अब इसको प्रैक्टिकली कुछ एग्जाम्पल से हम ट्राई कर लेते हैं। ये देखिए यहाँ पर हमने एक न्यू क्लास बनाई है, मेन फंक्शन है इसके अंदर। हम एक और क्लास बना लेते हैं, क्लास चाइल्ड, और इसके अंदर जो हमने ये सारे कंस्ट्रक्टर्स बनाए थे इनको कॉपी कर लेते हैं। देखिए मैंने यहाँ पे कॉपी किया। अब देखिए यहाँ पे जो एरर आ रही है वो इसलिए आ रही है क्योंकि जो डेट क्लास है उसको हमें इंपोर्ट करना पड़ेगा, तो ये यूटिल पैकेज के अंदर होती है। ये देखिए ऊपर import java dot util dot date, date class को हमने इंपोर्ट कर लिया है, तो अब हम यूज कर सकते हैं इसको। बट देखिए यहाँ पर एरर आ रही है, एरर क्यों आ रही है? सेम वही, आप वही चीज बता सकते हैं। यहाँ पे दो पैरामीटर्स हैं, यहाँ पर भी दो पैरामीटर्स हैं, यहाँ पे एक डेट है, एक स्ट्रिंग है, एक डेट है, एक स्ट्रिंग है, और सीक्वेंस पहले डेट फिर स्ट्रिंग, पहले डेट फिर स्ट्रिंग, सीक्वेंस भी सेम है, तीनों चीजें सेम है, तो आपको एरर आ जाएगी। एरर देखिए क्या आ रही है, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, constructor child bracket date comma string, यानी कि constructor जो चाइल्ड नाम का है उसके अंदर जो डेट और स्ट्रिंग दो पैरामीटर्स हैं, चाइल्ड नाम का constructor विद डेट पहला पैरामीटर, स्ट्रिंग दूसरा पैरामीटर is already defined, यानी कि जब ये वाला child date string already defined है तो सेम आप क्रिएट नहीं कर सकते, इसीलिए एरर आ रही है। लेकिन अगर आप इनका सीक्वेंस चेंज कर दें, इसको हम सीक्वेंस चेंज कर देते हैं, अब आप डिफाइन कर सकते हैं, कोई एरर नहीं है। तो I hope वो आपको कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर हो गया होगा, ठीक है। ऐसे ही हम जो ऑलरेडी एग्जांपल स्टूडेंट क्लास का करते आ रहे हैं वो करके देख लेते हैं। ये सारा कोड हटा देते हैं, हम स्टूडेंट क्लास बनाते हैं, इसके अंदर हम constructor overloading ट्राई करते हैं कुछ एग्जांपल्स के साथ, और अभी हमें इसकी ज़रूरत नहीं है। चलिए एक constructor बना लेते हैं स्टूडेंट, और हो सकता है हमारे पास स्टूडेंट का रोल नंबर हो, ठीक है, और हो सकता है नेम भी हो, तो एक constructor ये बन गया। एक और constructor बना सकते हैं कि हो सकता है सिर्फ रोल नंबर हो और कुछ भी ना हो, या हो सकता है सिर्फ नेम हो और कुछ भी ना हो, या हो सकता है उसका नेम हो, रोल हो और उसका मोबाइल नंबर हो, या फिर हो सकता है रोल हो, नेम हो, या फिर कोर्स हो। तो इस तरीके से आप अलग-अलग कंस्ट्रक्टर्स बना सकते हैं। और यहाँ पर देखिए एरर क्यों नहीं आ रही है, क्योंकि मैंने नंबर्स कुछ में चेंज कर दिए, अगर नंबर सेम है तो मैंने सीक्वेंस चेंज कर दिया है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पे दो है, यहाँ पर एक है, यहाँ पर भी एक है। अब यहाँ पर देखिए दोनों में एक एक है, लेकिन नंबर ऑफ पैरामीटर सेम है, लेकिन टाइप ऑफ पैरामीटर अलग है। इंट है, स्ट्रिंग है, तो इसलिए एरर नहीं आई है, ठीक है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर तीन है और यहाँ पर तीन है, तो इन दोनों में एरर क्यों नहीं आई? क्यों? क्योंकि नंबर ऑफ पैरामीटर सेम है, लेकिन टाइप ऑफ पैरामीटर, एक स्ट्रिंग है, दो इंट है, एक इंट है, दो स्ट्रिंग है, टाइप चेंज है। क्लियर?
चलिए इस चीज़ की आप प्रैक्टिस करिए, अगर आपको कोई भी डाउट आता है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अब देखिए इनका ऑब्जेक्ट कैसे बनेगा। जैसे ही आप ऑब्जेक्ट बनाओगे, यहाँ पर मैंने स्टूडेंट क्लास का एक ऑब्जेक्ट बनाया, आ, मैंने उसका रेफरेंस नेम OBJ1 रखा इक्वल टू न्यू स्टूडेंट। जैसे ही आप यहाँ पे ऑब्जेक्ट बना रहे हो, constructor कॉल करोगे, जैसे ही आपने ब्रैकेट लगाई इंटेलिसेंस, देखिए यहाँ पर आपके पास कितने ऑप्शन आ गए, जितने आपने यहाँ पर कंस्ट्रक्टर्स बनाए थे। पाँच constructor बनाए थे, यानी कि overloading हुई थी, तो आपके पास यहाँ पे ऑप्शंस आ गए। आप अगर एक स्ट्रिंग टाइप का इनपुट देना चाहते हो, एक इंट टाइप का इनपुट देना चाहते हो, एक इंट एक स्ट्रिंग देना चाहते हो, तो इस तरीके से आप जिस टाइप का इनपुट दोगे उस टाइप का constructor कॉल हो जाएगा। ठीक है, सपोज मैंने यहाँ पर दिया 101, तो कौन सा constructor कॉल होगा, ये वाला। ये देखिए अपने आप हाईलाइट हाईलाइट हो गया। मैंने यहाँ पे डबल क्लिक किया, ये हाईलाइट हो गया। क्लियर? तो ये देखिए वीडियो के स्टार्टिंग में ये जो हमने देखे थे कि इस तरीके से क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, तो आप इजीली इनका आंसर दे सकते हैं। constructor overloading क्या होती है अभी हमने डिस्कस करा, ठीक है। Can we have more than one constructor in a class? बिल्कुल, constructor overloading का मतलब ही यही है कि एक से ज्यादा constructor हो। Can we apply overloading in constructors also? अभी हमने वही टॉपिक डिस्कस करा है, Method overloading होती है, constructor overloading भी होती है। Why we need constructor overloading, आप इजीली इसका आंसर दे सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर देखिए हमारे पास कोई भी इनपुट आ सकता है, किसी भी टाइप का, uh, कितने भी नंबर्स ऑफ इनपुट्स हो सकते हैं, कितने भी टाइप्स ऑफ इनपुट इनपुट्स हो सकते हैं। तो अकॉर्डिंग टू दी इनपुट्स हम अलग अलग टाइप के कंस्ट्रक्टर्स कॉल कॉल कर सकते हैं। ज़रूरी तो नहीं ना कि अगर यहाँ पे मैंने uh, एक रोल नंबर और नेम के लिए बनाया तो सबके पास रोल नंबर और नेम होगा ही होगा। हो सकता है किसी के पास नेम ना हो, इंफॉर्मेशन ना हो। सपोज आपको एग्जाम्स का जो रिजल्ट है वो चेक करना है, तो वहाँ पे एक यूजर इंटरफेस में एक रोल नंबर के लिए टेक्स्ट बॉक्स है और एक नेम के लिए टेक्स्ट बॉक्स है। अब हो सकता है कि स्टूडेंट के पास सिर्फ रोल नंबर हो या कोई और उसका पेरेंट या कोई भी और उसके जो रिजल्ट चेक कर रहे हैं उनके पास सिर्फ नेम हो, रोल नंबर ना हो, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से कोई भी इंफॉर्मेशन हो सकती है, तो इसलिए हमें यहाँ पे constructor overloading की जरूरत पड़ती है। लास्ट देखिए यहाँ पर, can we have zero parameter and parameterize constructor both in a same class. इस टॉपिक को देखिए यहाँ पर हमने अभी तक यहाँ पे पैरामीटराइज constructor बनाए हैं, जितने भी हमने overloading में कंस्ट्रक्टर्स को देखा है पैरामीटराइज्ड हैं, लेकिन क्या साथ में डिफॉल्ट constructor भी बन सकता है, जीरो पैरामीटर का constructor भी बन सकता है? क्यों नहीं बन सकता है, प्रॉब्लम क्या है इसमें? बिल्कुल बन सकता है। यहाँ पे देखिए स्टूडेंट मैंने यहाँ पे कोई भी पैरामीटर नहीं बनाया है तो ये डिफ़ॉल्ट constructor हो गया है। तो इस चीज़ का प्रैक्टिस करिए। ये आ, मैंने इस वीडियो में प्रैक्टिकली जो एग्जांपल्स हैं उन पे फोकस नहीं करा है। इस वीडियो में मैंने जस्ट जो बेसिक कॉन्सेप्ट है constructor overloading का उसके ऊपर ज़्यादा फोकस था कि आपका बेसिक जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो जाए। जो इसके प्रैक्टिकल एग्जांपल्स हैं वो आप इंटरनेट से डाउनलोड कर सकते हैं, देख सकते हैं, उनके ऊपर प्रैक्टिस कर सकते हैं। कोई भी डाउट है वो आप नीचे कमेंट बॉक्स में पूछिए और ज़्यादा से ज़्यादा जो आप इंटरनेट से आप चेक करेंगे वो आप कोड से रिलेटेड चेक करिए कि जैसे कि आपके पास कोड दिया हुआ है, आपसे पूछा जाए कि क्या इसमें overloading हो सकती है नहीं हो सकती, क्या इसमें एरर आएगी या नहीं आएगी। आप बिना उसको किसी भी आईडीई के नेटबीन्स, एक्लिप्स, बिना उसके यहाँ पे कोड कॉपी पेस्ट करे, बिना राइट करे, बिना आप पहले नोटपैड पे उसको लिखें या वर्ड पे उसको लिखें, आप जो कॉन्सेप्ट अभी हमने देखा था उसके अकॉर्डिंग आप खुद पहले चेक करें कि क्या एरर आएगी या नहीं आएगी। आप अपना आंसर नोट डाउन करें, फिर आप अपने कोड को कंपाइल करके चेक करेंगे क्या आपका आंसर सही है या नहीं। आप डायरेक्टली उसको आईडी पे ना लिखें। ऐसा करने से ही आपका जो बेस है वो स्ट्रांग होगा, जो कॉन्सेप्ट है वो अच्छे से क्लियर होगा। तो चलिए इसको ट्राई करें और constructor की ही नेक्स्ट constructor की ही सीरीज में नेक्स्ट वीडियो के साथ हम शेयर करेंगे कुछ information. Till then, happy coding.